करने में एक महत्वपूर्ण पौधा है अफ्रिकन देशों में इसे माताओं का सबसे अच्छा दोस्त और पश्यमी देशों में इस न्यूट्रिशन डाइनमाइट के नाम से जाना जाता है सौ से भी अधिक तरीकों से इसका उप्योग पोशन के लिए होता है मुनगे की फली से जहां स्वादेश्ट सबजी बनती है तो वहीं इसे सेक कर खाने से ये मुंग फली जैसा स्वाद देता है मुनगे की बीज से तेल, छाल पत्ती, गोंद और जड़ से अईरुवेदिक दवाईयां और तने फूल पत्ती से खादी तेल मिलता है मुनगा 300 से भी अधिक बिमारियों के उपचार में काम आता है 100 ग्राम मुनगे की पत्तियों में 10 से 9 गुना अधिक प्रोटीन संत्रे से 7 गुना अधिक विटामिन C गाजर से 4 गुना अधिक विटामिन A केली से 15 गुना पोटेशम पालक से 25 गुना आइरन और दूद से 17 गुना ज्यादा केल्शिम होता है मुनगे के बीज के चूर्ण से पानी शुद्ध किया जा सकता है इस तरह मुनगा आज की युक की संजीवनी बूटी है मुनगे की पत्तियां शिशू और बढ़ते बच्चों के लिए टॉनिक के समान है इसके पत्तियों के 25 ग्राम चूर्ण से बच्चों को 42% प्रोटीन 125% कैल्शियम 6% मैगनेशियम 74% आयरन 41% प्रोटीशियम 272% विटामिन A और 22% विटामिन C की पूर्ती होती है इसकी पत्तियों का रस बच्चों को दूद में मिला कर देने से बच्चों की हड्डियां मजबूत होती है महिलाओं को मुंगे से कैल्शियम, विटामिन, आइरन और अमीनो अमल मिलता है मुंगे की पत्यों का रस गर्भवती माताओं को प्रसव पीड़ा से राहत देता है और इससे माताओं में दूद का स्राव भी अधिक बढ़ जाता है मुंगे को लगाने के लिए ताजे बीजों को रात भर पानी में बिगोएं खाद और बालूरेत मिली आड़ बाई चार की पॉलिथिन बेग में दो बीज प्रती बेग के अनुसार एक से दो इंच की गहराई में बीज को लगाएं एक महाबाद पॉधों को डियर्ड भाई डियर्ड के गड़े में लगाएं और हलकी सिचाई करें छे महाबाद ये पॉधा फल देने लगता है मुनगे की पत्तियां भी बहुत लाबदायक है इसे भंडारित भी किया जा सकता है सरुटधम इसे पीड से तोड़ें, छाया में सुखाएं, कूट कर बारिक करें फिर इसे च्छान लें और फिर आप इस चूर्ड को सबजी में मसाले की रूप में काढ़ा बना कर ये बता सकते हैं कि किस वजन के बच्चे को कितनी मात्रा में मुनगे का पाउडर देना है सागर संभाग से कुपुशन दूर करने में मुनगा एक महत्वपून हत्यार है आईए कुपुशन की इस लड़ाई में हम सभी शामिल हों एवं माता और बच्चों की स्वास्त को उत्तम और निरोगी बनाने में अपना योगदान दें